तराब घोटाला जैसी कोई चीज नहीं हुई नरेंद्र मोदी जी ने अर्विंद केजरिवाल के खिलाफ एक गहरी साजिस रची दुनिया की सबसे इमानदार पार्टी है आम आदमी पार्टी छे माई को दिल्ली की अदालत ने जो आदेश पारित किया उस आदेश के आने के बाद पूरी दुनिया के सामने मन गढ़ंत तथा कथित हवा हवाई शराब घोटाले का सच सामने आ गया है और पूरी दुनिया को ये सच्चाई पता चल गई है कि दरसल सराब घोटाले जैसी कोई चीज थी ही नहीं सराब घोटाले के नाम पर भारती जनता पार्टी ने पीमो ने नरेंद्र मोदी जी ने अर्विंद केजरिवाल के खिलाफ एक गहरी साजिस रची उनकी छवी को खराब करने की एक गहरी साजिस रची क्योंकि सराब घोटाला जैसी कोई चीज नहीं हुई एक फिल्म का गाना था बिजली गिराने मैं हूँ आई कहते हैं मुझको हवा हवाई कल से भाजपाईयों से जो भी पूछा जा रहा है भाजपाई कहते हैं मुझको हवा हवाई हवा में एक घोटाले की बात करते थे हवा में एक जाच की बात करते थे ए डी ने सीबियाई ने जो जात सुरू की उस जात में कहा ये तो 100 करोण रुपे की रिश्वत ली गई है पहले ए डी सीबियाई ने मान लिया सतर करोण की कोई जानकारी हमारे पास नहीं 50 करोण का तो कोई सबूत ही नहीं 30 करोण का सबूत है ऐसा एक जूटा प्रचार और जूटी जानकारी उन्हों ने अपनी चार सीट में रखी ये कहा कि राजेस जोसी नाम के एक वेंडर को साउत के कुछ लिखकर व्यापारियों ने 30 करोन की रिश्वती वो 30 करोन रूपए राजेस जोसी के माध्यम से गोवा चुनाओं में खर्च किये गए राजेस जोसी के माध्यम से गोवा चुनाओं में 30 करोन रूपए खर्च किये गए पिछले 6 महिने से पूरी की पूरी EDCBI पूरा का पूरा विभाग नरंदर मोदीजी ने का जाओ गोवा जाज करो जाज करो बिचारे EDCBI आले क्या करते हैं दिन रात गोवा में लगे हुए हैं इससे पूछो उससे पूछो इसको पकड़ो उसको जेल में डालो इसको हड़काओ उसको धमकाओ सारी जाज कर ली EDCBI ने सारी जाज कर ली उसके बाद ED वालों ने कहा साहब कुल 19 लाख रुपए कैस में खर्च हुआ है दुनिया की सबसे इमानदार पार्टी है आम आदमी पार्टी जो एक विधान सभा के प्रदेश के चुनाओं में मात्र 19 लाख रुपए कैस में खर्च करती है मैं नहीं ED और CBI कह रही है ED और CBI कह रही है 19 लाख रुपए मात्र खर्च किये गए कोट ने पूछा भाई आप ये 30 करोन का आरोप कैसे लगा रहे है कहते कोई सबूत नहीं कोट ने का कोई सबूत नहीं तो गिरिफतार करके क्यों रखा है ये तो आपकी जाची फर्जी है बेबु इसमें तो कोई तथ नहीं कोई प्रमाण नहीं और इसके आधार पर राजेस जोसी और गौतम मलहुत्रा को कोट ने जमानत दे दी ये कहते हुए कि सराब घोटाले में किसी भी प्रकार का कोई साक्षे कोई तथे कोई प्रमाण ED के पास नहीं है इसके बाद भारती जंता पार्टी के अंदर भारत के प्रहान मंत्री नरेंदर मोदी के अंदर अगर जरासी भी शर्म है तो चुलू भर पानी में नाक रगण के पूरे देश से माफी माँगनी चाहिए अर्विंद केजरिवाल से माफी मांगनी चाहिए आम आद्मी पार्टी से माफी मांगनी चाहिए और ये हवा हवाई जूटा मन गरंद जो घोटाला खड़ा किया गया इस घोटाले को खड़ा करने वालों के खिलाफ सक्त करवाई होनी चाहिए एक ऐसी जाँ चाप कर रहे है जिसका न सिर है न पाउ है पहले दिन से हम लोग कह रहे हैं सराब घोटाला जूट का एक पुलिंदा है बेबुनियाद है इसमें कोई तथ नहीं कोई प्रमार नहीं लेकिन प्रमार जुटाने के लिए दबाव बनाया गया पीमो की ओर से प्रमार जुटाने के लिए जबरदस्ती E.D. पर दबाव बनाया गया प्रधान मंत्री के द्वारा नरेंद्र मोदी के द्वारा भारती जनता पार्टी के द्वारा के अरे केजरिवाल की छवी खराब करो कहीं सबी पकड़ो सबको गिरिफतार करो आम आदमी पार्टी की छवी खराब करो इनके नेताओं की छवी खराब करो तो क्या क्या किया इसके लिए एक चंदन रेड़ी नाम के विक्ति को पकड़ा उसको मारा पीटा दोनों कनपटी फार दी उसकी बोले लिख ये बयान कह रहा हूँ कनपटी फार दी दोनों आईडी ने अरुन पिल्लाई ने कोट में का साब हमसे गलत जवर्दस्ती बयान लिया इतना ही नहीं कितनी जूटी कहानिया और कैसे चीखते थे नाचते थे भाजपाई ऐसे लगता था टीवी फार के बाहर निकल जाएंगे मनीज सिसोधिया ने चौदा फोन तोड़ दिया हमें तो डर लगता था कि भाजपाई कहीं पगला के स्क्रीन फार के लग बाहर निकल जाएंगे टीवी से इतना तेज चीखते चिलाते थे मैंने सारे साच रखे कि चौदा के चौदा फोन जिंदा है हुजूर चल रहे हैं और देखिए एडी के जूट का कुलिंदा साथ फोन तो एडी और सीबियाई वालों के पास ही है चार एडी के पास है एक सीबियाई के पास है बाकि सब चल रहे हैं सारे फोन चल रहे हैं कह से चीखते थे भाजपाई चिलाते थे फिर क्या कहा संजेंग propose सीग्स का नाम है चार सीध में संझेे सब को notice भेजती है मैंने कुद एडी वालों को notice भेज वह मानने करता पता क्या इसकी तो लिखके उन्होंने गल्ती मानी बुले लिखना था राहुल सिंग लिख दिया संजे सिंग मैंने का बे इमानों कभी नीरो मोधी के जगा नरंदर मोधी लिख दिया तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी तब ही ललित मोधी की जगा नरंदर मोधी लिख दिया तो क्या होगा ऐसे मत करो इतना जूट मत करो मालूम है मोदी का दबाव है मालूम है भाजपा का दबाव है मालूम है पीमो कार्याले का तुम्हारा इक पर दबाव है लेकिन ऐसे बदनाम करोगे किसी को भी ऐसे हवा हवाई जूट बोलोगे तो इसलिए पूरी की पूरी भारती जन्ता पार्टी को इस देश के लोगों से आम आदमी पार्टी के एक एक करता से नाक रगड के माफी मांगनी चाहिए जिन लोगों ने जूटे आरोप लगाए जूटे बयान बाज़िया की जूटे तरीके से आम आदमी पार्टी को बद ने आके इस जो साजिस के पीछे इस इस गहरी साजिस के पीछे जो उनका और उनके दफ्तर का हाथ है उनको भी माफी मांगनी चाहिए सराब गोटाला सराब गोटाला बिना मतलब कोई सबूत नहीं कोई आधार नहीं अरे बैस जिस राजेस जोसी के नाम पे तुमने कहा कि तीस करोड रुपए इसको रिश्वत दी गही और इसने गोवा के चुनाओं में लगाया कोर्ट में एक साक्ष एक सबूत एडी नहीं प्रस्तुत कर पई गौतम मलोतरा के खिलाब जो आरोप लगे एक साक्ष और सबूत प्रस्तुत नहीं कर पई इसक को भी चौराहे से पकड़ो चार तमाचे मारो किसी को को तेरी बेटी कॉलेज कैसे जाएगी हम देखेंगे किसी को को तेरे बुदुर्ग माबाप की हम ऐसी तैसी कर देंगे किसी को को तेरा हम व्यापार चोपट कर देंगे और उससे कुछ भी बैयान लिखवा लो कोई सच्चाई नहीं कोई प्रमार नहीं तो इसलिए भारती जनता पार्टी का ये काला चहरा भारती जनता पार्टी की ये गहरी साजिस छे माई को मानी कोट के आदेश के बाद पूरे देश के सामने आ गई है और ये सच भी पूरे देश के सामने आ गया है कि अरविंद केजरिवाल एक कटर इमानदार नेता है आमादनी पार्टी एक कटर इमानदार पार्टी है और इसके किसी भी व्यक्ति को बदनाम करने में जूटे आरोप लगाने में चाहे मोदी जी हो चाहे भारती जनता पार्टी हो चाहे पूरी की पूरी इनका तंत्र हो कोई भी सफल नहीं होगा E.D. हो C.B.I. हो कोई भी सफल नहीं होगा क्योंकि जूट जूट होता है सच सच होता है जैहिन सत्यमियो जैते और ये सब कुछ इसलिए हुआ कि एक कहावत है हमारे यहां कि सावन के अंधे को सब कुछ हरा हरा नजर आता है सुने होगी एक कहावत आपने तो जिस पार्टी का रास्टिय अध्यक्ष रच्छा सौदे में रिश्वत थाते हुए सजा पा चुका हो जो पार्टी शहीदों के ताबूत में घोटाला करती हो जो पार्टी ब्यापंग घोटाला करती हो जो पार्टी रेड़ी ब्रदर्स और यदरप्पा के जैसे माईरिंग घोटाले करती हो जो पार्टी अडानी के चर्णों में बैठ कर लाखो करोर का घोटाला करती हो जिस पार्टी के बारे में करनाटक के गली-गली में महले महले में गाउं गाउं में किसी भी बच्चे से पूछो भारती जनता पार्टी लोग कहते हैं 40% कमिशन वाली पार्टी करनाटक में गाओं गाओं में पूछो भारती जंता पारटी लोग कहते हैं 40% कमीशन वाली पार्टी तो जिन भाजपाईयों के दिमाग में दिन राग घोटाला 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 चलता रहता है उनको तो सावन को के अंधे को सब कुछ हरा हरा नजर आता है घोटाले बाजों को मन गढ़ंत जूटा एक शराब घोटाले का आरोग केजरी वाल और आमादमी पार्टी को बदनाम करने के लिए लगाना था इसलिए उन्होंने ये पूरी कहानी रची थी लेकिन इसका पूरा सच पूरा साक्ष पूरा प्रमाण अब देश के सामने आ गया है और मैं फिर दोरा रहा हूं कि प्रधानमंती नरेंदर मोदी को भारती जंता पार्टी को चुलू भर पानी लेके नाक रगड के पूरे मैं समझता हूं कि ये जो आदेश है छे मई का कोट का आदेश ये निश्चित रूप से आने वाले केस में भी इसकी सच्चाई माननी है जो हमारे अधिवक्तागर्ण है वो रखेंगे और निश्चित रूप से नियायले इसका संग्यान लेगा अब फिर मैं उन्हीं चीजों को दोहराओंगा तो आपको अच्छा नहीं लगेगा मैं तो कह रहा हूं कि भाजपाई कल से क्यों गाना गा रहे हैं कि कहते हैं मुझको हवा हवाई कहां गए जो पूरे के पूरे आरोब पोर्ट में ध्वस्त हो गए एक सबूत एक प्रमार नहीं मिला तो अब मुझ इलाने के लिए खिस्यानी बिल्ली खंबा नोचे टाइप भाजपा कुछ भी बोलती रहें कहा था ना चीख के चोदा फोन तोड़ दिये मनी से सौदिया ला मैंने सारे साथ चरक्ते तो भाजपाईयों को माफी नहीं मांगनी चाहिए इसके लिए कहां गोवा के चुनाओं में पैसे लग खिला तो इसके लिए भाजपाईयों को माफी मांगनी चाहिए जितने जूट होना मेरे मेरे खिलाब बोला खोदेडी ने कह दिया गलती हो गई गलती से नाम लिख दिया तो इसलिए मैं करता हूं गंदी राजनिती करो इतनी घट्या अब दिकत क्या है कि गुजरात में श पार्टी पे एक मन गढ़न थावा हवाई खयाली पुला घोटाला बनाओ तो बनादिया उन्होंने खयाली पुलाओ घोटाला बहुत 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 है देखे ऐसा है कि करनाटक में हम अपना चुनाओ लड़ रहे हैं और पार्टी का संगठन वहाँ पर करनाटक के अंदर हमारे नेताओं ने केदरी नेतुरत ने मिलकर नेने लिया वहाँ पे चुनाओ लड़ रहे हैं किसी भी पार्टी को हम रास्टिय दलहम कहीं भी चुनाओ लड़ेंगे देखो ऐसा है कि यह तो कांग्रेसियों से अब पूछिए और जो लोग बयान दे रहे हैं कि वह अपने रास्टी है देख्ष कही बयान से सामत नहीं है जो लोग बयान दे रहे हैं जिनका नाम आपने लिया माकान जी का उनके बीजे पी से हिए एह क्यों नहीं वह अडानी के जे पीची की मांग पर बोलते क्यों नहीं वह 1300 करोन के प्रधान मंत्री के बंगले पे नहीं बोलते, क्यों नहीं वो 8400 के हवाई जहाद पे बोलते यह माकंजी से पूछे, क्या रिस्ता है उनका BJP से?